हेलो बच्चा लोग मेरे, कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आप सभी लोगों की पढ़ाई? तो आज की ये जो हमारी क्लास है, आज हम लोग इस क्लास में लिंग के बारे में पढ़ेंगे। इसके पहले हमने काफ़ी टॉपिक डिस्कस किया, संज्ञा, सर्वनाम, वर्णमाला, और मुझे नहीं लगता है कि उन टॉपिक में आपको कोई कंफ्यूजन होगा, और अगर कोई डाउट होगा बच्चा तो उस चीज़ को आप पूछ लीजिएगा मेरे से। तो चलिए देखते हैं कि आज जो हम लिंग का टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जेंडर का, उसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे। और ये टॉपिक क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे प्रश्न आपके एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है। आप देखेंगे पैसेज के थ्रू वो पूछ लेंगे, बताइए इसमें कौन सा लिंग है या इसका स्त्रीलिंग क्या होगा, ऐसे करके प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखिए इस टॉपिक में हम लोग सबसे पहले तो जानेंगे लिंग के बारे में कि लिंग क्या होता है, उनके भेद यानी कि pulling kya hai, स्त्रीलिंग क्या है, उनकी पहचान क्या है, हम कैसे पहचानेंगे उनको। फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पहचान करने के बाद फिर हम उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को करेंगे, ताकि ये जो टॉपिक आपने कवर किया है, जो अभी हमने आपको समझाया है, वो आपको समझ में आया कि नहीं, ये हमें कैसे पता चलेगा, जब हम आपको क्वेश्चन करवाएंगे। ठीक है, तो चलिए फिर क्लास को देखते हैं और डिस्कस करते हैं बहुत सारी बातें। सबसे पहली चीज़ हम जानेंगे लिंग के बारे में। तो कहा जा रहा है जिस चिन्ह से ये ज्ञात हो कि कोई शब्द पुरुष जाति के लिए प्रयुक्त हुआ है या फिर स्त्री जाति के लिए प्रयोग किया गया है, उसे क्या कहते हैं, लिंग कहते हैं। ठीक, मतलब अगर हम एक सिंपल भाषा में आपसे बताएं, एक सरल शब्द में अगर हम आपसे बताएं, तो क्या कहा गया है कि सब संज्ञा में लिंग, वचन और कारक के कारण रूपांतर होता है। आपने पढ़ा है कि जितने भी विकारी शब्द होते हैं उनमें क्या होता है कि लिंग, वचन और कारक के कारण परिवर्तन होता है। और एक चीज और याद रखिएगा, कभी भी अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि जो लिंग होता है वो किस शब्द का होता है, तो जब बच्चे आपसे पूछा जाए किस शब्द का होता है, तो याद रखिएगा लिंग हमेशा किसी संज्ञा शब्द का होता है। जो लिंग होता है वो किसका होता है, लिंग जो है वो किसी संज्ञा शब्द का होता है। संज्ञा शब्द का, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। और अगर कभी भी आपसे ये पूछ लिया जाए कि लिंग के निर्धारण का आधार किसे माना गया है, कभी भी संज्ञा मत बताइएगा, लिंग के निर्धारण का आधार क्रिया को माना जाता है, क्रिया को जाता है। और एक पॉइंट्स और आपसे पूछा जाए जो लिंग है वो किस भाषा का शब्द है, तो ये भी पॉइंट्स याद रखिएगा, लिंग संस्कृत भाषा का एक शब्द। लिंग जो है संस्कृत भाषा का एक, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट्स हैं जो मैंने अभी लिखे हैं। तो क्या क्या आपको क्या समझ में आया, मतलब लिंग जिससे हमें पुरुष जाति या फिर स्त्री जाति का बोध होता है, और क्या होता है कि जो सरल शब्द में कहें तो संज्ञा में लिंग, वचन और कारक के कारण ही परिवर्तन होता है। और जो आपका क्या होता है, लिंग होता है वो किसी संज्ञा शब्द का होता है, यानी कि संसार में जितने भी व्यक्ति हैं, वस्तु है, स्थान है, उसका कुछ ना कुछ क्या होगा, लिंग होता है। लिंग के निर्धारण का जो आधार माना जाता है वो किसको माना जाता है, वो क्रिया को माना जाता है। और किस भाषा का शब्द है तो याद रखिएगा ये एक संस्कृत भाषा का क्या है, शब्द है, जिसका शाब्दिक अर्थ क्या हो जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है चिन्ह या फिर निशान। आगे देखते हैं, जब आपसे पूछा जाए हिंदी में लिंग के भेद कितने होते हैं, तो जब हिंदी की बात करेंगे बेटा तो आप कितना बताएंगे, दो प्रकार के होते हैं। एक हमारा होता है पुल्लिंग, जिससे हमें क्या होता है, पुरुष जाति का बोध होता है, और दूसरा हमारा क्या होता है, स्त्रीलिंग, जिससे हमें क्या होता है, स्त्री जाति का बोध होता है। अब देखिए, लेकिन अभी ये चीज अगर आपसे संस्कृत में पूछा जाता है कि संस्कृत में लिंग कितने होते हैं, संस्कृत में लिंग अगर आपसे पूछा जाता तो कभी भी आप दो नहीं बताते, तब आप कितना बताते, तब आप तीन बताते। मतलब एक तो आपका क्या हो जाता है, एक आपका पुल्लिंग होता ही, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, और क्या हो जाता है, नापुंसक। ठीक है, इतना पॉइंट्स क्लियर सभी का। चलिए आइए आते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए पुल्लिंग शब्द में क्या कहा गया है कि संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के पुरुष जाति के होने का बोध होता है, यानी कि आपको कोई शब्द देगा और जब आप उस शब्द को देखेंगे तो उससे क्या होगा, आपको पुरुष जाति का बोध हो रहा है। अगर वो पुरुष जाति का बोध कराया जा रहा है उस शब्द से, इसका मतलब वो क्या है, पुल्लिंग। जैसे गोविंद, ठीक है, क्या है भाई, पुल्लिंग शब्द है। शहर, गांव, गिलास, अध्यापक, काला, बकरा, ऊंट, शंकर, विजय, घर, लड़का, दादा, चाचा, ये सारे क्या हैं, पुल्लिंग शब्द हैं। लेकिन इतनी आसानी से थोड़ी ना है कि भाई यही इतने पुल्लिंग शब्द हैं। क्या कहा गया है कि जो आपके लिंग होते हैं वो किसके होते हैं, संज्ञा शब्द के होते हैं। यानी कि इससे हमें क्या पता चला कि संसार में जितने भी व्यक्ति हैं, जितना भी वस्तु है, जितना भी स्थान है, उसका कुछ ना कुछ क्या होता है, लिंग होता है। तो हमारे जो कामता प्रसाद गुरु जी थे, जिन्हें हिंदी व्याकरण का ज्ञाता माना जाता है, उन्होंने कहा कि इतने सारे भाई, इतना सारा स्थान है, इतने सारे लोग हैं, हर किसी के लिंग का निर्धारण करना आसान थोड़ी ना है। लेकिन उन्होंने क्या किया, कुछ नियम बताए, कुछ रूल बताए थे इनको पहचानने के लिए। हम वो नियम और रूल यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। और पता है जो इन्होंने नियम रूल बताया ना, उससे आगे पूछा भी नहीं जाता, हैरान परेशान मत हो जाइएगा, क्योंकि वो खुद ही बेचारे परेशान थे भैया इतने सारे हैं, हम कैसे हर एक का जेंडर निर्धारित करें कि ये पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं। स्त्रीलिंग में इन्होंने क्या कहा कि भाई आपको एक संज्ञा शब्द दिया रहेगा, तो संज्ञा के जिस रूप से आपको स्त्री जाति का बोध होगा कि हाँ भाई ये स्त्री जाति है, वही हमारा क्या कहलाता है स्त्रीलिंग। जैसे गीता स्त्रीलिंग, गाय स्त्रीलिंग, कार, वीणा, अध्यापिका, काली, बकरी, भैंस, सीता, गीता, सड़क, ये सारे क्या हैं, स्त्रीलिंग शब्द हैं। अब आइए आगे देखते हैं। अब देखिए लिंग की पहचान के कुछ महत्वपूर्ण नियम हैं, जिन महत्वपूर्ण नियम को हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। और बेटा ये जो महत्वपूर्ण नियम है ना, इनको बड़े ध्यान से पढ़ना, क्योंकि ये बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन्हीं से ही आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। और कहीं पे कंफ्यूजन होगा फिर मैं कहूँगी पूछ जरूर लेना बच्चे, कहीं पे कोई भी दिक्कत है, चाहे टॉपिक से लेकर हो चाहे किसी भी तरीके का, ठीक है, मैं आपकी कंफ्यूजन को पूरा दूर करने की कोशिश करूंगी। आप एक बार पूछेंगे मैं आपको दस बार बताऊंगी, लेकिन डाउट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि कहाँ जा रहे हो, एग्जाम क्या है, युद्ध का मैदान है। अगर पूरी तैयारी के साथ नहीं जाओगे बच्चे, क्या होगा, हार का सामना करना पड़ सकता है ना। हारना थोड़ी ना है, हमें तो क्या करना है, जीतना है। और मुझे पता है कि आप सभी जीतोगे ज़रूर, ठीक है। जो एक सपना होता है ना कि भाई यहाँ पढ़ेंगे हम, वो सपना आप ज़रूर पूरा करेंगे। चलिए आइए इनकी पहचान को देखते हैं। देखिए सबसे पहले इन्होंने कहा कि आपको पर्वत का नाम दे दिया, देश का नाम दे दिया, अनाज के नाम दे दिए, हिंदी महीनों के नाम दे दिए, दिनों के नाम दे दिए, जल स्थलों के नाम दे दिए, विभागों के नाम दे दिए, ग्रह नक्षत्रों के नाम दे दिए, पेड़ों के नाम दे दिए। ये सारे क्या हैं आपके पुल्लिंग शब्द हैं, ठीक है। लेकिन इन्होंने कहा कि भाई इसमें कुछ अपवाद भी हैं। अब अपवाद किस में है, आइए थोड़ा इनको देखते हैं। देखो कभी भी, अब इसको हम थोड़ा सा आपको डिटेल में बना बताते हैं। जैसे पर्वतों के अगर नाम है, पर्वतों के नाम, आपको किसी भी पर्वत का नाम दे दिया, कोई आपको, कोई इसमें इन्होंने कहा भाई हम कोई अपवाद नहीं देंगे, हम भी इंसान हैं, हम भी सहानुभूति रखते हैं, यानी कि आपको हिमालय लिख के दे दिया, ठीक है, आपको अलकनंदा लिख के दे दिया।
कुछ भी आपको दे दिया किसी प्रकार का। इन्होंने कहा नगरों के नाम, नगरों के जो नाम होते, नगर मतलब जान रहे हैं ना, आपको लिख के दे दिया भाई हैदराबाद, हैदराबाद, आपको लिख के दे दिया दिल्ली, आपको लिख के दे दिया लखनऊ, ऐसे कोई भी शब्द दिए आप बताएंगे पुल्लिंग। लेकिन इन्होंने कहा नहीं भैया, इतनी भी सहानुभूति मैं नहीं दिखाऊंगा आपके साथ। इन्होंने कहा कि इसमें अपवाद है, ठीक है, अगर आपको तीन नगर दिए आप उस पे कभी भी पुल्लिंग मत लगाइएगा। क्या क्या? काशी, मथुरा और आपका इन्होंने क्या बोला, अयोध्या। इन्होंने कहा अगर आपको काशी, मथुरा और अयोध्या लिख के दिया, ठीक है, तो कभी भी आप उस पर पुल्लिंग शब्द का प्रयोग नहीं करेंगे, बल्कि वो क्या हो जाएंगे, स्त्रीलिंग शब्द हो जाएंगे। जैसे हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं भैया काशी नगरी, ठीक है, मथुरा नगरी, हम क्या कहते हैं अयोध्या नगरी। हम कभी इस शब्द का प्रयोग नहीं करते हैं कि काशी नगर, मथुरा नगर, अयोध्या नगर, क्योंकि क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि ये जो शब्द हैं वो हमारे स्त्रीलिंग शब्द हैं। बच्चे लिंग का चैप्टर बहुत ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि जो आपके त्रुटि वाले क्वेश्चन होते हैं वो भी इसी तरीके से पूछे जाते हैं, ठीक है। जब आपका पूरा ग्रामर सही रहेगा तभी त्रुटि वाला क्वेश्चन कर पाएंगे, वरना फिर आपके क्वेश्चन आते हुए गलत हो जाएंगे। ये पॉइंट सभी का क्लियर हुआ। इन्होंने कहा पेड़ों के नाम, क्या बोला इन्होंने कि भाई आपको पेड़ों के नाम लिख के दे दिया गया, पेड़ों के नाम, ये पुल्लिंग होते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा आपको आम लिख के दे दिया, आपको बरगद लिख के दे दिया, ठीक है, आपको बबूल लिख के दे दिया, आपको पीपल लिख के दे दिया, कुछ भी लिख के दिया, ये आपके क्या हैं, ये आपके पुल्लिंग हैं। लेकिन इन्होंने कहा भाई अपवाद भी है कुछ। क्या अपवाद है? इन्होंने कहा अगर आपको इमली लिख के दे दिया, पढ़ते ना इमली खट्टी मीठे बेर, ईख के खेत में घुस गया शेर। इमली खट्टी, कभी ये नहीं पढ़ते हो इमली खट्टा मीठे बेर, क्योंकि इमली क्या है, स्त्रीलिंग है, और उसके साथ हम खट्टा शब्द का प्रयोग ना करके किस शब्द का प्रयोग करेंगे, खट्टी शब्द का। तो इमली हो गया आपका, तुलसी हो गया आपका।
ठीक है, ये क्या है हमारे, ये अपवाद स्वरूप हैं। पॉइंट्स क्लियर हुआ? डन सभी को? इन्होंने कहा कि अगर आपको ग्रह नक्षत्रों के नाम दिया है, ग्रह नक्षत्रों, ग्रहों के नाम, ग्रहों के नाम जो होते हैं, ग्रहों के जो नाम हैं वो पुल्लिंग। अब ग्रहों के नाम लिख के आपको दे दिया गया, ठीक है, आपको लिख, लिख के दे दिया बुध, शुक्र, यम, बृहस्पति, कुछ भी लिख के दिया बेटा। उन्होंने कहा कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। इन्होंने कहा लेकिन अपवाद है, तो पूछा गया भाई क्या अपवाद है? इन्होंने कहा अगर आपको पृथ्वी लिख के दे दिया, ठीक है, तो कभी भी आप उनको पुल्लिंग मत लगाइएगा, वो आपके क्या हो जाएंगे, स्त्रीलिंग हो जाएंगे। पॉइंट्स क्लियर? किसी को कोई कंफ्यूजन? अगर कोई दिक्कत होगा तुरंत बताइएगा कि मैम ये चीज़ हमें नहीं समझ में आया है, ठीक है, डन ना। अनाजों के नाम, अनाजों के जो नाम है बेटा वो भी पुल्लिंग होता है, यानी कि आपको क्या लिख के दे दिया, गेहूं, ठीक है, आपको क्या लिख के दे दिया, चावल, धान, कुछ भी लिख के दिया। अपवाद स्वरूप क्या है, सरसों, मकई, मकई जानते हैं ना क्या होता है, खेसारी, खेसारी एक अनाज होता था, पहले होता था, इधर बिहार साइड में ये बहुत होता था। ये सारी चीज़ें क्या हैं, अपवाद स्वरूप हैं, ठीक है, इनको अपवाद में रखा गया। यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? तो क्या है, पर्वत के जो नाम है वो उसमें कोई अपवाद इन्होंने नहीं दिया, कोई भी पर्वत आपको दिया। दिन महीने में भी इन्होंने कोई अपवाद नहीं दिया। दिन महीनों के नाम, महीनों के जो नाम होते हैं, यानी कि आपको क्या लिख के दे दिया, आपको लिख के दे दिया सोमवार। उन्होंने कहा ठीक है भाई, हम थोड़ी सी सहानुभूति भी दिखा दे रहे हैं, मंगलवार। ओके बच्चे, इन्होंने कहा आपको जेठ, भाई हिंदी है तो ऐसे ही तो देगा, बैसाख।
आषाढ़, सावन, कुछ भी लिख के दिया, इसमें हम किसी प्रकार का कोई अपवाद नहीं देंगे। पर्वत के नाम कोई अपवाद नहीं। नगर के नाम में क्या है, आपको हैदराबाद, दिल्ली, लखनऊ दिया, लेकिन अपवाद स्वरूप क्या है, काशी, मथुरा और अयोध्या। पेड़ों के नाम में कोई भी पेड़ देता है, इमली, तुलसी, ये अपवाद स्वरूप है, ठीक है। अनाजों के नाम में आपका गेहूं, चावल, धान, जौ कुछ भी देता है, ये सारे आपके सरसों, मकई, केसारी, ये सारे अपवाद स्वरूप हैं, ठीक है। दिन महीनों में इन्होंने किसी प्रकार का कोई अपवाद नहीं दिया। और एक चीज़ और है, देशों के भी अगर नाम देते हैं बेटा, देशों के नाम, देशों के जो नाम है वो भी पुल्लिंग है, यानी कि कोई देश आपको लिख के दे दिया, आपको भारत लिख के दे दिया, आपको अमेरिका लिख के दे दिया, क्या आपको जापान लिख के दिया, बेटा कोई भी, लेकिन अपवाद है। अपवाद बड़ा खतरनाक होता है भैया, ठीक है। अपवाद क्या है, श्रीलंका, श्रीलंका लग रहा है ना। ये कामता प्रसाद गुरु जी ने कुछ नियम दिए हैं। कामता प्रसाद गुरु जी ना थोड़ा बेचारे बड़े दुखी हो गए थे, ठीक है, लग रहा अपना फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे थे, अपने दुख को व्यक्त कर रहे थे, लो भैया आप सब भी जो है उसको पढ़िए, अपवाद अपवाद अपवाद, किसी चीज़ में कभी अपवाद नहीं रहता है, कुछ भी हुआ ज़रूर उसमें अपवाद है। अगर सही भी बोलोगे ना, कुछ आपने सही वक्तव्य दिया किसी बात को लेकर, तो ज़रूर कोई ना कोई होगा जो उसमें अपवाद निकाल देगा, नहीं भैया अगर आप ऐसे बोले होते ना तो वो ज़्यादा बढ़िया रहता, आप इस तरीके से उसको व्यक्त कर दिए, ठीक है। मतलब किसी के लिए आप अपनी जान भी हाजिर करेंगे ना तो उसमें भी अपवाद रहेगा। अगर आप जान ना थोड़ा देर में दिए हैं, खाली दो सेकंड पहले दे दिए होते ना तो मतलब एकदम मज़ा आ जाता। तो वही चीज़ है। तो इन्होंने कहा भैया वो हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, हम बिना अपवाद के तो कोई काम ही नहीं कर सकते हैं, है कि नहीं है। तो बस इन्होंने कुछ अपवाद दिए आपको। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, प्रॉब्लम, परेशानी नहीं है बच्चे ना। और देखिए, देखिए यहाँ पे एक चीज़ और है यहीं पे, देखो आपको कभी भी रत्नों के नाम दे, रत्नों के जो नाम होते हैं ये भी पुल्लिंग है, रत्नों के नाम, ठीक है। कोई भी रत्न आपको दे दिया, देखो थोड़ी सी ऐसे ना क्लास को थोड़ा सा बोरिंग माहौल में नहीं पढ़ते हैं, इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं। देखो रत्न जो होता है ना, ये क्या है, ये चाहे भाई कितना भी हो जाए, महिला जो है ना रत्न से बहुत प्यार करती है, ठीक है, और वो कभी अपने पैसे का नहीं खरीदती है, चाहे वो कितना भी हो जाए। जो बात सच है, हो सकता है एक आध दो परसेंट अपवाद हो इसमें, कोई दिल से मत लेना, बस मजाक में आपको समझाने के लिए बता रहे हैं, किसी के भावना को ठेस पहुंचाना इसका बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं है। तो रत्नों के जो नाम होते हैं ना वो पुल्लिंग होते हैं, यानी कि वो क्या करते हैं, जो है पुरुष ही बेचारे ज़्यादा उसको खरीदते हैं, वही पैसे खर्च करते हैं, महिलाएं थोड़ा खरीदने वरीदने और दूसरे के लिए वो सब कुछ कर देंगी, लेकिन अपने लिए वो कभी नहीं करती हैं, ठीक है। अपने लिए मतलब कोई दे दिया तो ठीक है। तो वही है, रत्नों के जो नाम है वो क्या है, पुल्लिंग है, यानी कि कोई भी रत्न आपको दे दिया, चाहे वो नीलम दिया, अब ये नहीं नीलम लिख के दे दिया, कह दो भैया नीलम तो हमारी दीदी का नाम था, अरे नीलम तो हमारी दूर वाली चाची का नाम है, ये तो पुल्लिंग है, अरे सॉरी स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग पे मत लगा देना बेटा, ये रत्न है और इसलिए ये क्या है, पुल्लिंग है आपका। नीलम हो गया, आपको पन्ना लिख के दे दिया, आपको मोती लिख के दे दिया, आपको हीरा लिख के दे, कुछ भी दिया, ठीक है। लेकिन अपवाद है, इन्होंने कहा भैया एक अपवाद है, और वो अपवाद क्या है, देखे हो ना मणि वाला, देखे हो ना नागिन, देखते हो कि नहीं देखते हो, नागिन में देखे हो ना, मणि के लिए बेचारी नागिन ही बहुत मेहनत करती है, बेचारी सबसे लड़ती रहती है, यानी कि मणि क्या है, अपवाद है, वो स्त्रीलिंग है, उसके लिए स्त्री ही बेचारी वो नागिन ही बहुत मेहनत करती है। तो मणि क्या हो गया, मणि आपका अपवाद स्वरूप है और ये किसमें चला जाएगा, स्त्रीलिंग में चला, यानी मणि दिया तो क्या बताएंगे आप, स्त्रीलिंग, ठीक है। पॉइंट्स क्लियर सभी का। धातुओं के जो नाम होते हैं, धातुओं के नाम, धातुओं के जो नाम है वो पुल्लिंग होते हैं। अब कोई भी धातु आपका लिख के दे दिया, देखो धातु वातु खरीदने का काम ना सारे लड़कों का ही होता है। अब अगर बताओ लोहा लाना है बीस किलो, तो ठेला लेके कौन जाएगा, बेचारा लड़का ही जाएगा ना, जाओ लोहा बीस किलो लोहा लाना है, ठीक है, बर्तन ले आना है, क्या है ये सब काम जो है। तो देखिए आपको कभी भी लिख के दे दिया जाए लोहा, आपको लिख के दे दिया पीतल, तांबा, कुछ भी, लेकिन अपवाद स्वरूप क्या है भैया, अपनी पायल तो महिलाएं ही खरीदती हैं, कुछ भी हो जाएगा पूरा देख समझ के, ठीक है। तो क्या है अपवाद स्वरूप, क्या है, चांदी। क्या था, कामता प्रसाद गुरु जी जो है, एक बार क्या होता है, अपनी मिसेज के लिए जाते हैं पायल खरीदने, उनको नहीं पसंद आता है, ठीक है, कहती हैं ऐसे नहीं ऐसे वाला हमको चाहिए था, आप क्यों लेके आ गए ये वाला। तो बोले ठीक है भैया, आज से अपवाद ही रहेगा वो, ये क्या हो जाएगा, वो स्त्रीलिंग ही रहेगा, मतलब वो आप ही पसंद करेंगी, हम नहीं पसंद कर पाएंगे उसको। तो क्या है, धातुओं के नाम देगा तो क्या हो जाएगा वो आपका पुल्लिंग, लेकिन अपवाद स्वरूप क्या है आपका जो है चांदी। देखिए कभी भी आपको द्रव्य के नाम, द्रव्य के जो नाम है वो भी पुल्लिंग है। कोई भी द्रव्य आपको लिख के दे दिया, आपको तेल लिख के दे दिया, आपको क्या है पानी लिख के दे दिया, आपको क्या कुछ भी ऐसा तेल पानी जो है कोई भी द्रव्य, अपवाद स्वरूप क्या है, अपवाद। चाय, चाय बनाने का काम बेचारी महिलाओं का ही होता है, चाहे पिए चाहे ना पिए, है कि नहीं है, जो बात फैक्ट है भाई। किसी की भावना को आहट पहुंचाना इसका बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं है, ठीक है, बस आपके समझाने के पर्पस के लिए ये बनाया गया है आपको, ठीक है। चाय, स्याही, चाहे जो हो, ठीक है, एग्जाम में सबसे ज़्यादा कलम किसके पास रहता है, लड़कियों के पास रहता है, हम भी उसके हैं। लाल, हरा, नीला, पीला, काला जो भी है, कम से कम दस पेन रहेगा, लिखने लगेंगी। बगल वाले ने अगर एक पेन मांग लिया, ठीक है, ऐसा लगता है भैया आप हमारी आधी प्रॉपर्टी मांग लेते वो हम आपको दे देते, लेकिन ये कलम आप मांग लिए, ये समझिए आपने जो है बहुत गड़बड़ किया, क्योंकि अगली जो हेडिंग की वो लाइन खींचनी थी नीचे ना, वो हम इसी वाले पेन से खींचने वाले थे। तो बस स्याही, और क्या है, शराब, चाय, स्याही और शराब। शराब को क्या है, मतलब समझ ही रहे हैं ना, आदमी कब पीना से जब बहुत दिल उल टूटा होता है ना, बस ठीक है। चाय, स्याही ये अपवाद, बाकी कोई भी द्रव्य, तेल, पानी, सिरका, अर्क, कुछ भी लिख के देगा बेटा, वो आपका क्या होता है, पुल्लिंग होता है। बताइए यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? और शरीर के अंगों के नाम, एक चीज और, शरीर के अंगों के जो नाम होते, मतलब क्या है, आपको नाक लिख के दे दिया, आपको कान लिख के दे दिया, आपको मुख लिख के दे दिया, ठीक है। अपवाद स्वरूप क्या है, आंख स्त्रीलिंग है, क्योंकि किसी भी तद्भव शब्द के अंत में ये दिखा जाता है तो स्त्रीलिंग, ठीक है। आपको कोहनी, कलाई, हड्डी भी ऐसा लिख के दे दिया, ये आपके क्या है? अपवाद स्वरूप। डन सभी को? किसी को बच्चे कोई कंफ्यूजन है तो वो पूछ लेगा कि मैम ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा है, जितना आपके लिए ज़रूरी है। भैया ये बहुत ही विशाल सा चैप्टर है, लेकिन उतना आपको नहीं बताएंगे, सिर्फ जितना आपके लिए ज़रूरी है उतना हम आपको बता रहे हैं। कंफ्यूजन होगा कहीं बच्चा तुरंत पूछ लेना कि मैम ये चीज़ हमें नहीं समझ में आया, हम तुरंत आपको बताएंगे, ठीक है बच्चे। चलिए आ जाइए आगे देखते हैं। हिंदी में क्या कहा जा रहा है? हिंदी में शब्दों के अंत में आ, छोटी ई और उ अगर आता है, ठीक है, मतलब तो आपको अधिकतर जो उसमें शब्द होते हैं वो पुल्लिंग शब्द होते हैं, यानी कि आ करांत, ई करांत। मैंने बताया था ना, यदि शब्द के अंत में आ आता तो उसे आ करांत, शब्द के अंत में उ आता उसे उ करांत, शब्द के अंत में ई आता है तो उसे ई करांत कहा जाता है। तो अगर ऐसे शब्द अंत में दिखाई दे रहे हैं तो बच्चे वो प्रायः क्या होते हैं? पुल्लिंग शब्द होते हैं। जैसे देखिए जग, जल, जीव, मन, संसार, शरीर, तन, धन, कवि, ऋण, मुनि, साधु, ध्वज, जंतु, ये सारे शब्द आप देख रहे हैं ना, इनके अंत में आ, ई, उ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये सारे शब्द जो हैं ये क्या हैं आपके? पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आते हैं। अगला देखिए, शब्दों, हिंदी के जिन शब्दों के अंत में त्रा, अगर शब्द के अंत में आपको त्रा दिखाई दे रहा है, ना दिखाई दे रहा है, ड़ा दिखाई दे रहा है, खा दिखाई दे रहा है, जा, आर, आय अक्षर ये भी आपको मिलते हैं, तो अधिकतर जो आपके शब्द होते हैं वो क्या हो जाते हैं आपके? पुल्लिंग शब्द हो जाते हैं। जैसे चित्र, मित्र, पत्र, ठीक है, पालन, वदन, जीवन, आंदोलन, जागरण, पोषण, भरण, हरण, कुछ भी इस तरीके से शब्द आपको दिया जाता है तो वो शब्द भी आपके पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए, आपको अगर क्या है, नीरज लिख के दे दिया तो क्या बताएंगे? पुल्लिंग। सरोज लिख के दे दिया, सरोज लिख के दे दिया तो ये नहीं, अरे ये तो हमारे दूर वाली मौसी का नाम था सरोज, वो तो स्त्री थी, ठीक है, ये तो हमारी वाली सहेली का नाम था सरोज, वो तो स्त्री थी। नहीं भैया, अगर आपका शब्द जा अंत में आ रहा है, ठीक है, तो उसमें अधिकतर, और पता है ऐसे शब्द पता है तत्सम वाले शब्द होते हैं जिनको बोलने में कठिनाई हो रही है, ऐसा हो रहा है तो वो शब्द जो आपके हो जाते हैं वो क्या होते हैं बच्चे मेरे? पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आते हैं। अगला देखिए, अनेक संज्ञाओं के अंत में, ठीक है, यदि आपको त्वा पा पन, और ये अक्सर पता कौन सी संज्ञा होती है, भाववाचक संज्ञा, इनके अंत में यदि आपको त्वा पा और पन प्रत्यय, क्योंकि प्रत्यय किस संज्ञा में आता है, आपने पढ़ा है ना, प्रत्यय से कौन सा संज्ञा बनता है आपका, भाववाचक संज्ञा बनता है ना, तो बस भाववाचक संज्ञा के अंत में यदि त्वा पा और पन प्रत्यय के रूप में आपको मिल रहा है तो ऐसे शब्द भी आपके क्या हो जाते हैं, पुल्लिंग शब्द हो जाते हैं। जैसे शिवत्व, मनुष्य, पशुत्व, गुरुत्व, बचपन, लड़कपन, बागपन, बुढ़ापा, कुछ भी ऐसा लिख के दे देगा बच्चे, आप उसे क्या बताएंगे कि ये हमारा पुल्लिंग शब्द है। पॉइंट्स क्लियर? किसी को कोई कंफ्यूजन? डन ना? कंफ्यूजन होगा बच्चे तुरंत पूछिएगा, मैम ये चीज नहीं समझ में आया है। आप दस बार पूछेंगे, बीस बार हम आपको बताएंगे, लेकिन कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। अगला देखिए, स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग क्या कह रहे हैं कि भाई हमने पढ़ा कि जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है, स्त्री जाति का बोध कराने वाला शब्द क्या कहलाता है, स्त्रीलिंग कहलाता है। इसमें इन्होंने कहा बहुत सारी हैं, तिथि के नाम, भाषाओं के नाम, लिपियों के नाम, बोलियों के नाम, नदियों के नाम, नक्षत्रों के नाम, देवियों के नाम, महिलाओं के नाम, लताओं के नाम, ये सारे स्त्रीलिंग हैं। आइए थोड़ा कुछ अपवाद भी हैं उनको भी देख लेते हैं, लेकिन जाने रहिएगा। तो हमारे कामता प्रसाद गुरु जी थे ना, वो बोले कि देखिए भैया स्त्री के मामले में हमारे ज़माने से ही थोड़ा दहशत था, ठीक है, यानी कि अगर स्त्री की बात आ गई तो हम भी थोड़ा कम ही अपवाद देते। तो स्त्रीलिंग में इन्होंने कम ही अपवाद दिया है। आइए देखते हैं इन्होंने क्या क्या अपवाद दिया है। इन्होंने कहा नदी के नाम, नदी के जो नाम होते वो क्या है बेटा, वो स्त्रीलिंग है। यानी कि आपको लिख के दे दिया जाए गंगा, आपको लिख के दे दिया जाए यमुना, आपको लिख के दे दिया जाए गोदावरी। ना अच्छा लगता है ना जब अपवाद अपवाद नहीं दिखता है, गोदावरी ऐसा लिख के दिया, आपको कोई भी नदी दिया, आप बताएंगे स्त्रीलिंग। लेकिन इन्होंने कहा भैया देखिए अपवाद स्वरूप क्या है, ब्रह्मपुत्र, अभी आपने पढ़ा ना शब्द के अंत में यदि त्रा आता है वो क्या हो जाता है, पुल्लिंग। त्रा आ रहा है ना, शोण, सोन अब कहा जाने लगा, पहले उसको सोण कहा जाता था, तो ड़ा शब्द आता है वो भी अभी पढ़े हो ना, पुल्लिंग होता है, तो अब इन्हें सोन कहा जाने लगा, पहले सोण कहा जाता था, यानी कि चाहे आपको सोण लिख के दे चाहे सोण लिख के दे। और आपका क्या है, सिंधु, अभी पढ़े हो ना, छोटा ऊ की मात्रा यदि आती है तो क्या है, ये तीन नदी हैं बच्चे जो आपके अपवाद स्वरूप हैं। तो यदि आपको नदी के नाम लिख के देता है, गंगा, यमुना, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, कुछ भी बच्चे, आप उसे स्त्रीलिंग बताएंगे। लेकिन ब्रह्मपुत्र, सोन, सिंधु, इसमें से अगर कोई भी नदी का नाम देता है बच्चा मेरे, तो गलती से भी आप स्त्रीलिंग पे मत लगाना। विकल्प में दिखाई देगा पुल्लिंग और आपको उस पर क्या कर देना है, टिक कर देना है, ठीक है। सेकंड इन्होंने कहा, सेकंड इन्होंने बोला कि भाई भाषा हो, भाषा या बोली के नाम, बोली के जो नाम। देखिए भैया, जब महिलाएं बोलना शुरू कर देती हैं ना, बड़े बड़े की नहीं बोलती निकलती, तो बेचारे ये क्या थे। पत्नी ने कहा देखो भैया, सब पे अपवाद लगा दीजिएगा, लेकिन मेरी बोली भाषा पे अपवाद मत लगाइएगा। अगर इस पे अपवाद लगा दिए तो फिर समझ जाइएगा। बोले नहीं भैया माफ़ करिएगा, हम जीना चाहते हैं अभी। तो कोई भी आपको भाषा लिख के दे दे, कोई भी आपको बोली लिख के दे दिया जाए, ठीक है, ये आपके क्या है, ये आपके स्त्रीलिंग ही होते हैं। चाहे आपको हिंदी लिख के दे दिया जाए, चाहे आपको तमिल लिख के दे दिया जाए, चाहे आपको भोजपुरी लिख के दे दिया जाए, चाहे आपको अवधी लिख के दे दिया जाए, कुछ भी लिख के दे दिया जाएगा बेटा, आप क्या बताएंगे, ये हमारे क्या हैं, स्त्रीलिंग ही हैं। इन्होंने कहा जो आपके लिपियों के नाम हैं, भाई अब वो भी भाषा बोली से ही रिलेटेड है, ये, ये नाम, ये भी क्या होते हैं, स्त्रीलिंग। मतलब आपको कोई भी लिपि दे दिया ना, आपको स्त्रीलिंग पे लगाना है, कभी भी आपको पुल्लिंग वुलिंग में नहीं जाना, ना ही कोई अपवाद, चाहे वो देवनागरी लिख के दे दिया जाए, चाहे वो रोमन लिख के दे दिया जाए, चाहे वो ब्राह्मी लिख के दे दिया जाए, कोई भी लिख के दे दिया, ठीक है, किसी प्रकार का कोई अपवाद नहीं। इन्होंने कहा नक्षत्रों के नाम, नक्षत्रों के जो नाम है, चाहे आपको क्या लिख के दे दिया जाए, रोहिणी, चाहे भरणी, चाहे अश्वनी। अब ये नहीं कि अश्वनी लिख के दिया, पूछा अश्वनी में बताइए कौन सा लिंग होगा, तो ये नहीं कि अश्वनी तो हमारे दोस्त का नाम था, अरे अश्वनी तो हमारे चाचा जी का नाम है, ठीक है। अश्वनी तो हमारे क्या कहते हैं, जो हमारे मामा के चाचा के लड़के के बुआ के बेटे हैं ना, उनका नाम अश्वनी था, ठीक है। नहीं भैया, अश्वनी एक नक्षत्र का नाम है और ये क्या है, स्त्रीलिंग में है। अपवाद स्वरूप क्या है, अभिजीत और पुष्य, बस ये दो नक्षत्र आएंगे तो आपको पुल्लिंग पे लगाना, अभिजीत और पुष्य, ठीक है। ये दो अगर दिए तो बच्चे इनको पुल्लिंग पे लगाना है। बाकी कोई भी जितना भी याद रखना बेटा, जो आपके पुल्लिंग में अपवाद रहेंगे वो स्त्रीलिंग में चले जाएंगे, और जो स्त्रीलिंग में अपवाद रहेंगे वो कहाँ पे जाएंगे, आपके पुल्लिंग में जाएंगे, ठीक है ना। क्लियर हुआ ना सबको, किसी प्रकार को कोई किसी को डाउट? अगला ये कहते हैं तिथियों के जो नाम होते हैं, के जो नाम है। अब देखिए तिथि का नाम का मतलब क्या हुआ, जैसे दिया रहता ना, एकादशी आज है, आज प्रदोष है, आज अमावस्या है, आज पूर्णिमा है, उसी को तो तिथि कहते हैं ना। तो क्या है, जैसे एकादशी, पूर्णिमा, अमावस्या, ये सारी चीजें क्या हैं आपके। तो इसमें भी इन्होंने देखिए भाई व्रत त्योहार रखने का काम किसका होता है, महिलाओं का होता है, उसमें पुरुष कभी भी इंटरफेयर नहीं करते, क्योंकि उन्हें पता है कि भाई देखिए इसमें इंटरफेयर नहीं करना है, ठीक है। तो तिथि और त्योहार जो होते हैं वो क्या हैं, वो आपके स्त्रीलिंग होते हैं, इसमें किसी प्रकार का कोई अपवाद नहीं है। बताइए यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? समझ में तो आ रहा है ना? ऐसा तो नहीं है ना कि मतलब पढ़ते चले जा रहे हैं, मैडम आ नहीं रहा है, बहुत कठिन है। कितना इजी सा, एकदम रिलैक्स होके पढ़िए, एकदम इंटरेस्ट के साथ, कभी नहीं भूलेगा, ठीक है। जब किसी चीज़ से हम सोचते हैं ना ये तो बहुत कठिन है, ये हमको नहीं आता है, वो ना आपके ऊपर हावी हो जाता है, तो लगता है ओ अच्छा इनको नहीं आएगा, तो बस फिर उसको तो मौका मिल जाता है ना। हमेशा क्या सोचना है, हमें सब कुछ आता है, हम सब कर सकते हैं, ठीक है, ये वाला एटीट्यूड लाना है। ये सब क्या, ये तो बहुत इजी सा है। तो देखिए अगला क्या कहता है, शब्दों, हिंदी में जिन शब्दों के अंत में बड़ा या फिर बड़ी की मात्रा होती है वो भी अधिकतर किसमें प्रयोग किए जाते हैं, उनका प्रयोग अधिकतर स्त्रीलिंग में होता है। मतलब आपको बड़ी की मात्रा दिया जाए या फिर जैसे आपको रमा, सीता, गीता, अनुजा, कली, नदी, रोटी, टोपी, ये सारी चीजें हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे अपवाद है, अपवाद याद रखिएगा, क्या अपवाद है ही, क्योंकि द्रव्य पदार्थ के नाम पढ़े हैं ना, मोती, दही, पानी, क्या बेटा ये क्या है, ये द्रव्य और पदार्थ है ना। और आपने क्या पढ़ा है, तीन द्रव्य और पदार्थ आपके पुल्लिंग होते हैं ना, चाय, शाही और शराब। ये ये अपवाद स्वरूप, मतलब इनमें आपको बड़ी की मात्रा दिखाई देगा, लेकिन ये कभी भी स्त्रीलिंग नहीं होंगे, बल्कि इनका प्रयोग किसमें किया जाता है, पुल्लिंग शब्द में किया जाता है। अगला देखिए, हिंदी में बहुत से शब्दों के अंत में ता, आश, आहट, आवट, आई, ई इत्यादि प्रत्यय जोड़ देने पर बनने वाले लगभग जो शब्द होते हैं वो हमारे क्या हो जाते हैं, वो हमारे स्त्रीलिंग हो जाते हैं। ठीक है, जैसे ता प्रत्यय, आ, आश प्रत्यय, आहट प्रत्यय, आई प्रत्यय, ई प्रत्यय, आवट प्रत्यय, ये सारे। अब देखिए जैसे जैसे आपको क्या लिखावट दे दिया ना, आपको लिख के दे दिया गया कि पढ़ाई, लिखाई, ऐसे शब्द जब का प्रयोग किया जाएगा ना, तो ऐसे शब्द आपके क्या हो जाते हैं, स्त्रीलिंग शब्द के अंतर्गत आते हैं। ठीक, अगला कह रहा है कि जिन हिंदी के अनेक प्राणीवाचक शब्दों का प्रयोग अक्सर स्त्रीलिंग में किया जाता है, जैसे सेना, ये क्या है, प्राणीवाचक है, लेकिन इनका प्रयोग हमेशा स्त्रीलिंग में होता है। सरकार, सरकार गिर गया नहीं, सरकार गिर गई, ठीक है। पुलिस, संतान, संतति, पुलिस आई है, पुलिस आया है नहीं कहा जाता है। ये सब क्या है कि अनेक प्राणीवाचक शब्दों का प्रयोग किसमें किया जाता है, सदैव स्त्रीलिंग के फॉर्म में किया जाता है। आगे देखते हैं, अब देखिए आ से बड़ा आ को ई करने से आपका लिंग परिवर्तित हो जाता है, मतलब छोटा आ है या बड़ा है, यदि वो बड़ी ई में परिवर्तित हो जा रहा है, जैसे आपसे पूछा जाएगा ना, कोई शब्द लिख के दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा इसका स्त्रीलिंग क्या होगा, तो देखिए यदि शब्द आपका छोटा आ है या बड़ा आ है, यदि वो बड़ी ई में परिवर्तित हो जाएगा तो वो स्त्री, जैसे नर, अब यहाँ पे आ दिखाई दे रहा ना, नर का क्या हो जाएगा, नारी, दादा का दादी, नाना का नानी, ठीक है। अब देखिए बकरा पुल्लिंग फॉर्म में है, आ की मात्रा आ रही है, बकरी इसका हो गया तो क्या हो गया, स्त्रीलिंग हो गया। बेटा पुल्लिंग फॉर्म में है, बेटी इसका क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग। पुत्र पुल्लिंग फॉर्म में है, अगर हम इस पे क्या करें, ई की मात्रा लगा दें, यानी कि पुत्री स्त्रीलिंग, नाला पुल्लिंग, नाली, घोड़ा घोड़ी, ठीक है। तो अगर आपका जो शब्द है वो छोटा या बड़ा है, अगर हम उसके अंत में बड़ी की मात्रा लगा देते हैं तो वो क्या बन जाते हैं आपके स्त्री लिंग में परिवर्तित हो जाते हैं। पॉइंट्स क्लियर? आगे नेक्स्ट देखते हैं। यदि आपका छोटा आ या बड़ा आ है, ठीक है, उसको आप या कर देते हैं तो वो भी हमारा किस में परिवर्तित हो जाता है, स्त्रीलिंग में परिवर्तित हो जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बूढ़ा दिया है ना, अब बूढ़ा का स्त्रीलिंग की अगर हम बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, बुढ़िया, ठीक है। गुड्डा, अब पुल्लिंग फॉर्म में है, आ की मात्रा आ रही है। अब अगर हम इसके स्त्रीलिंग की बात करें तो क्या हो जाएगा आपका, गुड़िया, ठीक है। डिब्बा, ईया प्रत्यय अगर लग रहा है, याद रखिएगा ईया प्रत्यय यदि शब्द में आ रहा है तो वो स्त्रीलिंग होता है। ये भी गुड़िया, पुड़िया, डिबिया, बछिया, चूहिया, ठीक है, कुछ भी लिख के दे दिया जाए। और अगर आ आ है और उसको परिवर्तित करना है आपको स्त्रीलिंग में, तो यदि आ या फिर बड़ा है उसको स्त्रीलिंग में, तो उसके अंत में आप क्या जोड़ दीजिए, ईया प्रत्यय को जोड़ दीजिए, वो आपके स्त्रीलिंग फॉर्म में क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा। जैसे बूढ़ा का बुढ़िया आपने किया तो स्त्रीलिंग में हो गया, बछड़ा का बछिया आपने किया तो क्या है, स्त्रीलिंग। और अगर ऐसे दिया रहे, आपसे पूछा जाए डिबिया में लिंग बताइए, तो आप क्या बताएंगे, स्त्रीलिंग इसमें हो जाएगा। क्लियर? आगे देखते हैं। व्यवसायवाचक, जातिवाचक तथा उपनामवाचक शब्दों के अंत में इन या आइन जोड़ने से, मतलब कोई व्यवसायवाचक शब्द है, ठीक है, कोई जातिवाचक शब्द है जिससे हमें जाति का बोध होता है, कोई उपनाम, जैसे हम किसी का उपनाम नहीं देते हैं, वो उपनामवाचक शब्द है, और उनमें अगर हम इन या फिर आइन प्रत्यय को जोड़ देते हैं तो वो हमारे क्या होते हैं, स्त्रीलिंग फॉर्म में परिवर्तित हो जाते हैं। पॉइंट्स क्लियर? जैसे धोबी दिया है ना, अब धोबी का अगर स्त्रीलिंग बताना है तो क्या हो जाएगा, धोबिन। बोलते हैं भाई ये क्या है, व्यवसाय सूचक है, जाति सूचक है, वाचक शब्द है कि नहीं है। भंगी, अब इसका क्या है, भंगी हमारा पुल्लिंग शब्द हो गया, एक व्यवसाय सूचक शब्द है, उसका अगर इन प्रत्यय के रूप में जोड़ देंगे तो भंगिन। लुहार, लुहारिन, ठीक है, तेली, तेलिन, जोगी, जोगिन, माली, मालिन, कहार, कहारिन, नाई, नाइन, जुलाहा, जुलाहिन, ठीक है। यहाँ देख रहे हैं ना आप कि इनमें जो है ये सारे आपके व्यवसाय सूचक, जाति सूचक, उपनामवाचक शब्द हैं कि नहीं। इनके अंत में जब आप इन या फिर आइन प्रत्यय को जोड़ रहे हैं तो वो स्त्रीलिंग में परिवर्तित हो जा रहे हैं कि नहीं हो जा रहे हैं, ठीक है। यानी कि क्या है, अगर कोई भी वही व्यवसाय सूचक, जाति सूचक, उपनामवाचक है, उनके अंत में बस इन और आइन प्रत्यय जोड़ दीजिए, वो स्त्रीलिंग फॉर्म में क्या हो जाएंगे, परिवर्तित हो जाएंगे। आगे नेक्स्ट देखते हैं।
संबंध, कोई संबंध है जाति तथा उपनामवाचक में आनी या आड़ी जोड़ने से, मतलब कोई संबंध है, कोई जाति है, उपनामवाचक शब्द है, उनके अंत में यदि आप आनी या आड़ी जोड़ते हैं तो वो भी हमारा क्या हो जाता है, स्त्रीलिंग। जैसे देवर, भाई एक संबंध सूचक शब्द है कि नहीं, एक उपनामवाचक है कि नहीं वाचक है। अब अगर हमें उसका स्त्रीलिंग बताना है तो क्या हो जाएगा, देवरानी हो जाएगा ना। क्षत्रिय, क्षत्राणी, आड़ी प्रत्यय जुड़ रहा है कि नहीं। नौकर, नौकरानी, मेहतर, मेहतरानी, चौधरी, चौधरानी, ठीक है, मुगल, मुगलानी, सेठ, सेठानी, इंद्र, इंद्र का स्त्रीलिंग पूछा जाएगा तो क्या बताएंगे आप, आड़ी प्रत्यय जुड़ जाएगा इंद्राणी। रुद्र का स्त्रीलिंग पूछा जाएगा तो क्या बताएंगे, आड़ी प्रत्यय जुड़ जाएगा रुद्राणी। पठान का पूछा जाएगा भाई इसका स्त्रीलिंग बताइए क्या हो जाएगा, आड़ी प्रत्यय जुड़ जाएगा यानी कि पठान, आनी प्रत्यय, पठानी हो जाएगा। डन, सबको क्लियर हो रहा है बेटा ना बच्चे? फिर मैं कहूंगी कहीं पे डाउट होगा अगर तो बेझिझक होके पूछ लीजिएगा, मैम ये चीज़ नहीं समझ में आया है। आप एक बार पूछोगे ना, हम आपको दस बार बताएंगे। आप थोड़ी मेहनत करोगे ना, हम आपके लिए बहुत मेहनत करेंगे। अपनी तरफ से तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ बच्चे हर एक पॉइंट को समझाने के लिए, जितना भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हिंदी ना बहुत कठिन है और बहुत बड़ा है। हम इनको एक चैप्टर को, अभी मैं लिंग का चैप्टर अगर मैं आपको पूरा डिटेल में पढ़ाने लगूँ ना तो मुझे चार दिन लग जाएगा सिर्फ लिंग को डिफाइन करने में। तो इतना आपको पढ़ना नहीं है, आपको सिर्फ उतना पढ़ना है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। और कोशिश ये भी कर रहे हैं कि आपको बहुत इजी फॉर्म में पढ़ाएं कि आपको चीज़ें समझ में आए। फिर भी नहीं समझ में आएगा बच्चे तब ज़रूर पूछिएगा कि मैम ये चीज़ नहीं समझ में आई, ठीक है बच्चे। चलो देखो अगला, आपसे कहा जा रहा है कि प्राणीवाचक और जातिवाचक संज्ञाओं में नी जोड़ने से, मतलब कोई प्राणीवाचक संज्ञा है, कोई जातिवाचक संज्ञा है और उसके अंत में यदि आप नी प्रत्यय जोड़ देते हैं तो वो स्त्रीलिंग हो जाता है। जैसे ऊँट, अब प्राणीवाचक है ना, जातिवाचक। अब अगर हम इसमें नी प्रत्यय जोड़ दें यानी कि ऊँटनी, क्या हो जाएगा, हमारा स्त्रीलिंग हो जाएगा। शेर पुल्लिंग है ना, अब इसमें अगर हम नी प्रत्यय जोड़ दें शेरनी, स्त्रीलिंग हो गया कि नहीं। मोर, मोरनी, सिंह, सिंहनी, रीछ, रीछनी, ठीक है, शियार, शियारनी, राजपूत, राजपूतनी, भाट, भाटनी, भील, क्या है, भील का स्त्रीलिंग पूछा जाएगा तो नी प्रत्यय जुड़ जाएगा ना, भीलनी, जाट, जाटनी, ठीक है। क्या कहा, प्राणीवाचक या जातिवाचक संज्ञाएं हैं और उनके अंत में यदि आप नी प्रत्यय जोड़ दे रहे हैं तो वो भी हमारा क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। डन।
अगला देखिए, हिंदी में कुछ पुल्लिंग शब्द अपने स्त्रीलिंग शब्द से भिन्न होते हैं, यानी कि आपको उसमें कोई प्रत्यय नहीं जोड़ना होता है, वो भिन्न हो जाते हैं। जैसे पिता का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा, माता। अब पितानी थोड़ी ना लगाएंगे ना, कोई प्रत्यय थोड़ी ना जोड़ेंगे, एकदम भिन्न है। भाई का बहन, पुरुष का स्त्री, साला का साली, विद्वान का विदुषी। विद्वान का स्त्रीलिंग बहुत पूछा जाता है, तो क्या बताएंगे भाई, विदुषी हो जाएगा, विद्वानी थोड़ी ना होगा। पति का पत्नी, ससुर का सास, ठीक है, बैल का गाय, सम्राट का सामग्री और विधुर का विधवा, ठीक है। ये हमारे क्या हैं, मतलब हिंदी के कुछ पुल्लिंग हैं जो किसी प्रत्यय से नहीं जुड़ के बनते हैं, बल्कि वो क्या हो जाते हैं, भिन्न होकर बन जाते हैं। ओके, डन यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलिए आगे देखते हैं। कुछ सर्वनाम शब्दों का लिंग परिवर्तन इस प्रकार होता है, मतलब कुछ सर्वनाम जैसे मेरा का, अब मेरा का लिंग परिवर्तन करना है तो क्या होगा, मेरी पुस्तक है, ठीक है, मेरा घर है। अब घर भाई पुल्लिंग था, उसके शब्द मेरा लगाए ना, लेकिन पुस्तक तो हमारी स्त्रीलिंग थी, तो उसके शब्द उसके साथ मेरा पुस्तक थोड़ी ना कहेंगे, तो मेरी हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। उसका, उसका स्त्रीलिंग क्या, उसकी, ठीक है, तुम्हारा, तुम्हारी, तेरा, तेरी। तो कुछ सर्वनाम शब्दों का लिंग परिवर्तन भी इस तरीके से होता है, ठीक है। आगे है, कई शब्दों का प्रयोग दोनों लिंगों में समान रूप से होता है, जैसे नाक, मेज, कुर्सी, साइकिल, सरकार, मतलब दोनों लिंगों में ऐसा नहीं, मतलब ये स्त्रीलिंग फॉर्म में होते हैं, लेकिन अब वाक्य में इनका प्रयोग करना है, वैसा नहीं है कि ये परिवर्तित हो जाएंगे, ये नहीं, ये जो है आपके क्या हो जाता है, समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं दोनों के रूपों में, मतलब जब इनका वाक्य में परिवर्तन होता है तो ये क्या हो जाएंगे, ये समान रूप में प्रयोग, मतलब ये नहीं कि सरकार का सरकारी लिख दिया जाएगा, ठीक है, सरकार सरकार, साइकिल साइकिल ही रहेगा, किसी भी लिंग में आप उनका उनको लिखते रहेंगे, आपकी कुर्सी कुर्सी ही रहेगी, ठीक है, समझ गए ना। वैसे ये स्त्रीलिंग में हो जाते हैं, मतलब होते स्त्रीलिंग में है, लेकिन दोनों लिंगों में जब इनका प्रयोग होता है मतलब वाक्य के माध्यम से, तो ये क्या होते हैं, समान रूप से होते हैं, किसी प्रकार के इनमें परिवर्तन नहीं होता है। आगे नेक्स्ट देखते हैं, कई पदबोधक शब्दों का प्रयोग स्त्री और पुरुष दोनों के लिए समान रूप से होता है और ऐसे शब्द उभयलिंगी कहलाते हैं। जैसे प्रधानमंत्री, भाई चाहे स्त्री प्रधानमंत्री होगी उसे भी प्रधानमंत्री कहेंगे, पुरुष प्रधानमंत्री होंगे उसे भी जो है प्रधानमंत्री कहेंगे। न्यायाधीश, राजदूत, राज्यपाल, सचिव, ये सारे। कुछ प्रत्यययुक्त शब्द भी उभयलिंगी होते हैं, जैसे पढ़ाकू, लड़की पढ़ाकू होगी उसे भी पढ़ाकू कहेंगे, लड़का पढ़ाकू होगा उसे भी पढ़ाकू। रट्टू, झगड़ालू, तैराक, भुलक्कड़, फक्कड़, दयालु, ठीक है। एक ही शब्द के पर्यायवाची शब्दों में से कुछ पुल्लिंग और कुछ स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे व्यथा, व्यथा का पर्यायवाची दुख कलेश भी होता है और वेदना पीड़ा भी होता है। लेकिन जब दुख और कलेश की बात करेंगे तो वो पुल्लिंग हो जाएंगे, लेकिन अगर वेदना और पीड़ा की बात करेंगे तो क्या हो जाते हैं, स्त्रीलिंग के रूप में उनका प्रयोग किया जाता है। तो वही कहा गया है कि एक ही शब्द के जो पर्यायवाची होते हैं वो क्या हो जाते हैं, कुछ पुल्लिंग और कुछ स्त्रीलिंग भी के रूप में उनका क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। तो बताइए यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं ना? चलो बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छे। कोई कंफ्यूजन होगा, कोई दिक्कत होगी, कोई परेशानी होगी तो बेझिझक होके पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो आइए प्रश्न की तरफ और देखते हैं हमारा जो प्रश्न है वो आपसे क्या कह रहा है और कितना आपको समझ में आया। पहला प्रश्न आपसे पूछा है कि संज्ञा के जिस रूप से वस्तु की जाति का बोध होता है, हमारी हिंदी में उसे क्या कहा जाता है? वचन, कारक, लिंग या फिर संधि। वस्तु की जाति का बोध होता है। बहुत अच्छे, यस, वो क्या होता है? लिंग होता है, ठीक है। लिंग शब्द किसका होता है? कभी भी आपसे पूछा जाए जो लिंग है वो किस शब्द का होता है? संज्ञा शब्द का होता है। लिंग किस भाषा का शब्द है? लिंग एक संस्कृत भाषा का शब्द है। लिंग को अगर हमें निर्धारित करना है तो हम उसे किसका आधार बनाते हैं? जब हमें उसको निर्धारित करना होता है तो हम क्रिया को आधार बनाकर उसको निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कौन सा थर्ड वाला जो विकल्प होगा वो राइट आंसर। अगला नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन है? दही, गाय, संतान या फिर सवारी। पुल्लिंग, हाँ बहुत अच्छे। पुल्लिंग शब्द आपसे पूछा गया है तो पुल्लिंग शब्द क्या होगा? यस, बहुत बढ़िया। जो दही है वो क्या होता है? खट्टा होता है, ना कि खट्टी होती है। और आपने पढ़ा है ना, द्रव्य और पदार्थ के जो नाम होते हैं वो पुल्लिंग होते हैं। सिर्फ तीन आपका अपवाद है, चाय, स्याही और शराब। ये तीन अगर दिया तो हम स्त्रीलिंग बताएंगे, बाकी किसी भी द्रव्य और पदार्थ का यदि नाम लिख के देता है तो वो हमारा क्या हो जाता है, पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आता है। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। आगे नेक्स्ट देखते हैं।
प्राणियों के समुदाय वाचक नाम व्यवहार के अनुसार कैसे होते हैं? पुल्लिंग के अनुसार होते हैं, स्त्रीलिंग के अनुसार होते हैं, दोनों के अनुसार होते हैं, किसी के अनुसार नहीं होते। प्राणियों में समुदायवाचक नाम व्यवहार के अनुसार कैसे होते हैं? सभी को बताना है। यस, कैसे होते हैं? दोनों में होते हैं ना भाई, पुल्लिंग फॉर्म में भी हम बांटते हैं इनको, स्त्रीलिंग में के फॉर्म में भी बांटते हैं, यानी कि दोनों फॉर्म में बांटते हैं कि नहीं? हिंदी में लिंग कितने होते हैं? दो ही तो होते हैं, पुल्लिंग और क्या हो जाता है आपका, स्त्रीलिंग होता है। संस्कृत की बात करेंगे, संस्कृत में आपके तीन हो जाते हैं। चलो बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं। नेत्र शब्द कैसा है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नापुंसक लिंग या फिर पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों, मतलब पुल्लिंग व स्त्रीलिंग। नेत्र शब्द कैसा है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नापुंसक लिंग, पुल्लिंग व स्त्रीलिंग। हाँ, यस, नेत्र पुल्लिंग, आपको पता है ना, यदि कोई शब्द दिया है और उनके अंत में त्रा आता है तो वो हमारे क्या हो जाते हैं? पुल्लिंग शब्द हो जाते हैं। चाहे वो नेत्र दिया रहे, चाहे क्षेत्र दिया रहे, चाहे शस्त्र दिया रहे, चाहे मित्र दिया रहे, ठीक है, कुछ भी दिया रहेगा, आप उसको क्या बताएंगे? पुल्लिंग बताएंगे। तो यहाँ पे हमारा कौन सा सही हो जाएगा? फर्स्ट वाला जो विकल्प है वो राइट आंसर। डन सबको? चलो बहुत बढ़िया, आगे नेक्स्ट देखते हैं। दौड़ कैसा शब्द है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, कोई आ, दोनों कोई नहीं। दौड़, यस, दौड़ क्या स्त्रीलिंग है बेटा, ठीक है, हमारा बी वाला जो विकल्प है दौड़ रही है, ठीक है। आगे देख, बालू सरसों शब्द कैसे हैं? अव्यय है, नापुंसक लिंग है, पुल्लिंग है व फिर स्त्रीलिंग है। बालू सरसों क्या हो जाएंगे? सरसों स्त्रीलिंग होंगे कि नहीं होंगे? भालू सरसों स्त्रीलिंग है, अभी बताए थे ना कि अनाजों के जो नाम होते हैं वो पुल्लिंग होते हैं, लेकिन आपको सरसों लिख के दे दिया, ठीक है, आपको खेसारी लिख के दे दिया, आपको क्या है, ये सारे किसके रूप में हुए? बाकी कोई भी अनाज लिख के देता है वो हमारे क्या हो जाते हैं, जो है पुल्लिंग फॉर्म में होते हैं। तो ये अपवाद स्वरूप है, इसलिए हमारा कौन सा फोर्थ वाला जो विकल्प हो जाएगा वो इस प्रश्न का राइट आंसर। बहुत अच्छे, चलिए आइए नेक्स्ट देखते हैं।
जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में ना, आओ, पन, पा होता है उन्हें क्या कहते हैं? मतलब कोई आपको भाववाचक संज्ञा दिया है और उसके अंत में ना है, आओ है, पन है, पा है, ये प्रत्यय के रूप में मिले हैं, उसे क्या कहा जाएगा? वो नापुंसक लिंग के अंतर्गत आएंगे, स्त्रीलिंग होंगे, पुल्लिंग होंगे या फिर ये सभी होंगे? यस, क्या हो जाएगा? पुल्लिंग। जैसे बुढ़ापा लिख के दे दिया, अपनापन लिख के दे दिया, ये सारे क्या हो जाएंगे? ये सारे हमारे पुल्लिंग के अंतर्गत। डन सबको? किसी को किसी प्रकार का कोई दिक्कत? आकरांत, ईकरांत, ताकरांत संज्ञाएं क्या हैं? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, अव्यय या फिर कोई नहीं। आकरांत मतलब शब्दों के अंत में आ की मात्रा आ रही है, ईकरांत यानी कि शब्दों के अंत में क्या हो रहा है, बड़ी ई की मात्रा आ रही है, ताकरांत शब्दों के अंत में ता आ रहा है। तो आपसे पूछा गया ये क्या होगा, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, अव्यय या फिर कोई नहीं। आकरांत, ईकरांत और ताकरांत जो संज्ञाएं हैं, बहुत अच्छे, क्या होगा? स्त्रीलिंग। ठीक है, रोटी, नदी, सारे किसमें, टोपी, ये सारे किसमें चले जाएंगे? यस, आगे देखते हैं। जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में टा, वट, वा, हट प्रत्यय के रूप में आते हैं वो क्या होते हैं? स्त्रीलिंग, ईकरांत, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग व पुल्लिंग। कोई भी आपको भाववाचक संज्ञा दिया है और उसके अंत में टा, वट या फिर हट होता है, वो क्या होते हैं? यस, क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग, मतलब आहट, लिखावट। ठीक है। जिन संज्ञाओं के अंत में त्रा होता है वो क्या होते हैं? संस्कृत शब्द, सभी, स्त्रीलिंग या फिर पुल्लिंग। जिन संज्ञाओं के अंत में त्रा होता है वो क्या है? संस्कृत शब्द, सभी, स्त्रीलिंग या फिर पुल्लिंग। त्रा अभी बताए थे, आपने प्रश्न भी किया है। यदि कोई शब्द दिया है और उनके अंत में आपको त्रा दिखाई दे रहा है तो वो जो आपके शब्द होते हैं वो क्या हैं? यस बच्चे, वो हमारे पुल्लिंग के शब्द होते हैं। यदि शब्दों में त्रा दिखाई दे रहा है वो क्या है? पुल्लिंग शब्द, चाहे वो में मित्र दिया रहे, क्षेत्र दिया रहे, शस्त्र दिया रहे, नेत्र दिया रहे, कुछ भी दिया रहेगा, हम उसे तो बताइए यहाँ तक सभी को क्लियर है? किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं है?
तो चलिए फिर, अगर कोई कंफ्यूजन होगा बेटा, कोई डाउट होगा तो आप ज़रूर पूछिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और डिस्कस करेंगे आपसे बहुत सारी बातें, ठीक है। बाकी फिर मैं वही कहूँगी, जंग के मैदान के लिए तैयार हो रहे हैं आप सभी लोग, ठीक है। पूरे तरीके से तैयार होके उस मैदान में जाना है, क्योंकि हारना तो है ही नहीं ना, वो तो हमारी डिक्शनरी में लिखा ही नहीं है। हमें तो सिर्फ जीतना है। हमने जो सपना देखा है उस सपने को हमें पूरा करना है, उसे जीना है। कि ज़िंदगी तो एक ही मिलती है ना, एक बार मेहनत कर लोगे ना, फिर उसके बाद कम से कम जो सपने देखे हैं उसे पूरा कर लोगे, नहीं तो फिर बहुत पछताना पड़ जाता है बच्चे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और डिस्कस करेंगे आपसे बहुत सारी बातें। थैंक यू बच्चा लोग मेरे, ख्याल रखिएगा अपना, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। Thank you, thank you.